कायपूर में शब्ग्रेन समारोह से एक दिन पहले नब नियुक्त मुख्मंतरी विश्णु देव साय ने युद्भीर सींग जू देव के परिवार से मुलाकात की है इस दोरान उन्होंने पूरे परिवार का आज सुझ बाद लिया मुख्मंतरी विश्णु देव साय ने कहा कि हमने कुमार साहिब से सीखा है कि बिनमरता कैसी होती है कारीकरतों का संबान कैसी किया जाता है यह सब गुर्ण हमने उन्हीं से सीखा है इसी क्रम में धीरम मामले में उमेश पटल के बयान पर मुखवंधरी बिश्नु देव साय ने परड़बार करते हुए कहा कि उनके पास 5 साल के समय था और पूर्व मुखवंधरी कहते थे तो पांच साल उन्होंने क्या किया बहीं पूर्व मुक्मंतरी भुपिश बगिल को आमंतरित किया जाने के सवाल पर स्थीम बिश्नु देव साय ने कहा कि पूर्व मुक्मंतरी को हमने आमंतरित किया है कॉंग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष को भी हमने आमंतरित कि है कि पूरु मुख्मंद्री जीव और पूरु मुख्मंद्री बोलते हैं कि सबूत उनके जीव पे है तो पांसाल उनने क्या किया देखे हमने कुमार साब से सिखा कि बिनम्रता क्या चीज होती है कारकरताओं का समान कैसे किया जाता है इसा वहां गुण हमोने के सिखे